Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे pirs and temples के बारे में। देखिए और समझिए इस टॉपिक को। हम क्लोजर लुक ले रहे हैं किसके ऊपर? बंगाल के ऊपर। बंगाल के कल्चर को समझ रहे हैं कि कैसे एक बंगाल का रीजनल कल्चर इवॉल्व हुआ है। अब रीजनल कल्चर में लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। हर रीजन को हम उसकी लैंग्वेज से जानते हैं। गुजरात को गुजराती से जानते हैं हम, ठीक है, महाराष्ट्र को मराठी से जानते हैं, तो उसी तरह से बंगाल को बंगाली से जानते हैं। और ये बंगाली बंगाल में कहां से आई है या फिर बंगाली से बंगाल आया है, ये सारा सब कुछ हम पिछले वीडियो में डिस्कस करके आ चुके हैं। अब इस वीडियो में स्पेसिफिकली क्या पढ़ेंगे हम? हम pirs और Temples वाली जो आपकी हेडिंग दी है तो उसके थ्रू हमें समझेंगे कि कैसे वहां का आर्किटेक्चर वहां के कल्चर को दर्शाता है, ठीक है, वहां का यूनिक आर्किटेक्चर वहां के कल्चर को दर्शाएगा, वहां पे जो कल्चरल, अ, मतलब कह सकते हैं कल्चरल सिग्निफिकेंस pirs की क्या है, pirs कौन होते हैं, वो सारी चीजें आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं, समझाने वाला हूं। देखिए अब क्या है, फ्रॉम सिक्सटींथ सेंचुरी, अब यहां पे कंफ्यूजन होगा कुछ लोगों को, ठीक है, तो कंफ्यूजन भी क्लियर करेंगे आपका। From sixteen century people began to migrate from western Bengal to south eastern Bengal. अभी क्या हुआ है, अभी पिछले वीडियो में आपने देखा कि अधिकतर लोग माइग्रेट करके कहां जा रहे थे, वेस्टर्न बंगाल में। जैसे ये पूरा बंगाल है तो वेस्टर्न बंगाल में सेटल हो रहे थे लोग अधिकतर। तो वो कब था, वो सिक्सटींथ सेंचुरी के पहले की बात कर रहे हैं हम। जब जैसे आप अलग-अलग टाइम पीरियड में देखोगे, फोर्थ सेंचुरी, एट्थ सेंचुरी और फोर्थ थर्ड सेंचुरी बीसीई की अगर बात करोगे तो तब क्या हो रहा, धीरे-धीरे ब्राह्मण या फिर संस्कृत बोलने वाले लोग वेस्टर्न बंगाल में जा रहे थे। अब आप सिक्सटींथ सेंचुरी में आ गए हो तो सिक्सटीन सेंचुरी में क्या होता है, लोग ये वेस्टर्न बंगाल से और आगे की तरफ शिफ्ट करते हैं ना। तो ये बताया गया है कि people began to migrate from western Bengal to south eastern Bengal. अब साउथ ईस्टर्न और साउथ ईस्टर्न बंगाल में लोग माइग्रेट करने लगे। अब क्यों जाते थे माइग्रेट करके, ये भी सवाल आया, ठीक है। तो वहां पे क्या था, वहां पे खजाना था, नहीं खजाना वजाना कुछ नहीं था, ठीक है। वहां पे लोग इसलिए जाते थे क्योंकि वहां पे पॉसिबिलिटीज थी, एग्रीकल्चरल पॉसिबिलिटीज। जैसे आप देखोगे बंगाल पूरा का पूरा क्या है, रिवराइन एरिया में है, ठीक है। तो यहाँ पे एग्रीकल्चरल लैंड जो थी, तो यहाँ पे फॉरेस्टेड ट्रैक्स को क्लियर करके लोग खेती करने के पर्सपेक्टिव से आगे की तरफ माइग्रेट कर गए कि वेस्टर्न बंगाल में उन्होंने देखा पॉपुलेशन बढ़ रही है तो आगे की तरफ माइग्रेट कर, कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो लोग माइग्रेट करने लगे। अब जब लोग माइग्रेट कर रहे थे तो ये लोगों का जो माइग्रेशन हो रहा था या फिर मूवमेंट कह लो कि लोग एक जगह से दूसरी जगह जा रहे थे। माइग्रेशन मतलब क्या होता है कि जैसे ये एक जगह है तो आप यहां से उठ के जब दूसरी जगह जाओगे, ठीक है, वो कंट्री के अंदर हो सकता है, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में हो सकता है, तो वो माइग्रेशन कहलाता है। तो जो लोगों का इस तरह से माइग्रेशन हुआ वेस्टर्न बंगाल से ईस्टर्न बंगाल की तरफ, तो उसके चलते क्या होता है कि वहां की जो लोकल कम्युनिटी थी, ठीक है, तो local communities of fisher folk and shifting cultivators, migrate कौन करके गया, यही लोग माइग्रेट करके गए। Local communities of fisher folk जो मछली वगैरह पकड़ते थे, शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स जो होते हैं जो पेड़ काटते हैं एक जगह और एक फिर वहां खेती करते हैं, कुछ समय के बाद फिर और कहीं चले जाते हैं। तो ये जो लोकल कम्युनिटीज थी फिशर फ्लॉक्स की, शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स की, ऑफन ट्राइबल्स, अधिकतर ट्राइब्स भी वेस्टर्न पार्ट से ईस्टर्न पार्ट में, अब वेस्टर्न पार्ट, पार्ट में आके ब्राह्मण्स लेने लगे तो ट्राइब्स ईस्टर्न पार्ट की तरफ शिफ्ट हो गए, ठीक है। तो they merge with the new communities of peasants. तो अब जब वो ईस्ट की तरफ गए तो मैंने आपको बताया ईस्ट क्यों जा रहे हैं, खेती करने। तो यहाँ पहले से जो पीजेंट कम्युनिटी रह रही थी, ठीक है, अब ये लोग कौन है, कोई मछली पकड़ने वाला है, कोई, अ, शिफ्टिंग कल्टीवेटर है जो एक जगह सेटल नहीं होता है, फिर क्या है ट्राइब्स हैं। तो ये लोग जब ईस्ट में मूव करके गए ना, तो ये वहाँ के लोकल पीजेंट्स के साथ में मर्ज हो गए उनकी कम्युनिटी में, और जो पीजेंट्स की कम्युनिटी थी उनमें आपको क्या देखने को मिलेगा, मिक्सिंग देखने को मिलेगी, वो आपस में वो लोग मिल गए। अब जब वो लोग आपस में मिल गए और उसी के साथ साथ में उस टाइम पे क्या हो रहा था, तो आप जैसे देखोगे सिक्सटीन सेंचुरी, तो ये टाइम पीरियड अकबर वगैरह ने क्या कर लिया था, पूरा, अ, अ, बंगाल पे कब्जा कर लिया था, ठीक है, मतलब बंगाल तक मुगल एम्पायर को एक्सटेंड कर दिया था ना। तो उसी समय पे क्या हो रहा था कि ये लोगों का मूवमेंट हो रहा है, establishment of Mughal control over Bengal, तो बंगाल के ऊपर भी मुगल कंट्रोल हो रहा है। तो सारी चीजें एक साथ चल रही है, पैरेलल करंट समझते चलना, ठीक है। तो लोग माइग्रेट करते हैं, लोग माइग्रेट करते हैं तो वो नई जगह पे जाते हैं, मतलब ईस्टर्न पार्ट में, साउथ ईस्टर्न पार्ट में चले जाते हैं। लोग जाते हैं, लोगों के साथ साथ राजा भी आ जाता है, मतलब मुगल एम्पायर भी वहाँ पे एक्सपेंड हो गया। तो अब एक तरह से क्या देखोगे कि बंगाल जो है, तो बंगाल पूरी तरह से यहाँ पे पॉपुलेशन स्प्रेड हो गई है बंगाल वाले प्रोविंस में। प्रोविंस को एक एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप मिल जाएगा जिसे सूबा बना दिया जाएगा, ठीक है, मुगल रूल के अंदर में बंगाल को एक सूबा बना दिया जाएगा। फिर क्या होता है, अब जब ये सारी चीजें हो रही है तो यहाँ पे एक और अंडर करंट क्या पकड़ना है, एक और आपको you, you are required to read between the lines, आपको जो लिखा है वो तो पढ़ लोगे आप, उसके अलावा भी चीजों को देखना होगा, कनेक्ट करना होगा। अब क्या हो रहा है आपको यह समझ में आएगा कि मुगल एम्पायर जब एक्सपेंड हुआ तो इस्लामिक रूल एक्सपेंड हुआ, एक तरह से देख लो आप, ठीक है, इस्लामिक रूल एक्सपेंड हुआ तो उसके चलते क्या होता है, मॉस्क वगैरह बहुत ज्यादा सेटअप होना स्टार्ट हो गए यहाँ पे। तो अब कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज बढ़ गई, ठीक है, एक नया रिलीजियस आउटलुक वहाँ के कल्चर में ऐड हो गया, आ रहा है ना समझ में। तो क्या होता है, ये माइग्रेशन वगैरह सारी चीजें हो रही थी, नए, अ, एडमिनिस्ट्रेटर्स, नए रूलर्स का कंट्रोल हो रहा था, मॉस्क वगैरह स्टैब्लिश कर दी गई है। They served as a centre for religious transformation, और इसी समय पे रिलीजियस ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है, ठीक है। अब इस रिलीजियस ट्रांसफॉर्मेशन को आप ऐसे भी देख सकते हो क्या कि, अ, रिलीजियस कन्वर्जेशन, कन्वर्जन भी हो रहा है, अ, ठीक है, बहुत सारे लोग इस्लाम को अडॉप्ट कर रहे हैं, बहुत सारे लोग इस्लाम को अडॉप्ट करने के साथ साथ में क्या हो रहा है कि जो वहाँ के रिलीजियस ट्रेंड थे उसमें और जो नया रिलीजियस ट्रेंड आया उनमें, अ, सिन-, मतलब एक सिंक्रेटिक ट्रेंड देखने को मिल रहा था। सिंक्रेटिक ट्रेंड मतलब आदान प्रदान देखने को मिल रहा था कि कुछ वो सीख रहे थे, कुछ ये सिखा रहे थे, कुछ ये सीख रहे थे, कुछ वो सिखा रहे थे, ये सारी चीजें चल रही थी, ठीक है। अब इसे आप दो मिनट के लिए जितना भी आपने पढ़ा इसको सबको इसके साथ जोड़ के देखो। हमारा जो चैप्टर है रीजनल कल्चर इन्फ्लुएंस हो रहा है नहीं हो रहा है, ठीक है, खुद से, अ, सवाल का जवाब दो आप कि यहाँ पे आपने जितना पढ़ा तो आपको ये समझ में आया ना कि यहाँ के रिलीजियस कल्चर को इन्फ्लुएंस किया जा रहा है, मानते हो, ठीक है, ये रिलीजियस कल्चर को इन्फ्लुएंस किया जा रहा है। अब साथ ही साथ क्या होता है देखो, तो अब जब ये वाला पॉइंट ध्यान रखना कि लोग आ गए, सेटल हो गए, लेकिन अब वो लोग मैं मान लो यहाँ से उठ के भोपाल से जाता हूँ, कहाँ पे, दिल्ली में चले गया, तो अब मुझे क्या रहेगा, मेरे लिए तो वो जगह नहीं हो गई, ठीक है, मेरे लिए वो जगह नहीं हो गई है। तो अब नई जगह है तो मुझे वहाँ पे थोड़ी सी सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी रहेगी कि यार पता नहीं कैसे लोग होंगे वहाँ पे, क्या होंगे, अच्छे होते हैं, ठीक है। तो अब क्या होता है, the early settlers sought some order and assurance, ठीक है, इन दी अनस्टेबल कंडीशंस। तो अब ये अनस्टेबल कंडीशंस दो तरीके से हो गई, एक तो वो नई जगह पे गए, दूसरा क्या हो रहा था कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप था वो भी चेंज हो रहा था, एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप चेंज हो रहा है, नए लोग आ रहे हैं, नए लोग जा रहे हैं, पुर-, मतलब पुराने लोगों को आगे धकाया जा रहा है, सारी चीजें हो रही थी। तो इस बीच में क्या हुआ, इस बीच में जो अर्ली सेटलर्स थे, जो पहले से सेटल थे, ठीक है, और जो सेटल हो रहे थे, तो they sought some order and assurance in unstable conditions. वो ऐसा चाहते थे, ये वही एक्सप्लेन कर रहा हूं मैं आपको कि ये ऑर्डर एंड अश्योरेंस क्या चीज है यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि सिचुएशन अनस्टेबल है, नए नए रूलर्स आ गए, नए नए लोग आ गए, तो लोग चाहते थे कि एक एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप हो या फिर कोई एक ऐसा इंसान हो जो सारी चीजों को संभाल सके, ठीक है। तो वो एक क्या चाहते थे, ऑर्डर और अश्योरेंस चाहते थे, और उसी के चलते क्या होता है, they were provided with community leaders. तो अब देखो, need is the mother of invention, समझना, ठीक है। अब जब जरूरत थी कि यार कुछ गलत ना हो, ठीक है, इतना सारा बदलाव आ रहा है, उस बदलाव में सब कुछ सही चलता रहे, तो लोगों ने क्या है, कम्युनिटी लीडर को रिकॉग्नाइज करना स्टार्ट कर दिया। They were provided with community leaders, मतलब अलग अलग लेवल पे। अब जैसे आज आप देखते हो मॉडर्न डेमोक्रेसी है, आज गवर्नमेंट भी होती है, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर भी होते हैं, सब होते हैं, सारे लोग क्या करते हैं, चीजों को संभाल के रखते हैं, कुछ बिगड़े ना। उस समय पे क्या होता था, उस समय पे इतना अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन नहीं था, तो कुछ समस्याएँ होगी, दो लोगों के बीच में लड़ाई होगी, तो उनके कंफ्लिक्ट को कौन सुलझाएगा, ठीक है। तो उस तरह से क्या होता था कि ऑर्डर और अश्योरेंस की जो चाह थी, तो उसके चलते कुछ कम्युनिटी लीडर्स इमर्ज होके आए, और वो कम्युनिटी लीडर्स क्या काम करते थे, वो टीचर्स का काम करते थे, लोगों को अच्छी शिक्षा देते थे, ठीक है। They used to adjudicate, adjudicators की तरह काम करते थे वो। एडजुडिकेट मतलब क्या है कि वो निर्णय सुनाते थे कि इसने इसकी मुर्गी चुरा ली, अब दोनों लड़ रहे हैं आपस में, तो किसकी बात सही है उसको एडजुडिकेट कौन करेगा। तो इस तरह से ये जो कम्युनिटी लीडर्स आते थे ये एडजुडिकेटर्स का काम करते थे। दे वर एस्क्राइब्ड, ठीक है, एस्क्राइब्ड विथ सुपरनैचुरल पावर, उन्हें सुपरनैचुरल पावर दे दी जाती थी, मतलब दे दी जाती थी कि ऐसा माना जाता था कि इनके पास सुपरनैचुरल पावर है, हमें इनकी बात मानना चाहिए। अब क्या होता है कि मान लो आ, ये पूरी कम्युनिटी और पूरी कम्युनिटी में मुझे क्या बता दिया गया कि मेरे पास सुपरनैचुरल पावर है, ठीक है, तो अब क्या होगा कि आप सभी लोग मेरी रिस्पेक्ट करोगे, ठीक है, और उससे ज्यादा डरोगे। क्यों? आदमी डरने लगता है कि यार इसके पास पावर है, इस इंसान के अगेंस्ट जाके कुछ नहीं करना है। तो उस तरह से क्या होने लगा कि ये जो कम्युनिटी लीडर्स होते थे, तो ये सोसाइटी में जिस चीज की जरूरत थी ऑर्डर और अश्योरेंस की, वो एस्टेब्लिश करने में सक्सेसफुल रहे, ठीक है, वो हुआ। अब देखो तो ये क्या हो रहा है कि यहाँ पे कल्चर में आपको देखने को मिल रहा है कि इस तरह के लीडर्स को रिकॉग्नाइज किया जाने लगा, and people refer to them with affection and respect as pirs. तो लोग उन्हें, ठीक है, लोगों का लगाव होता था, लोग उनकी रिस्पेक्ट करते थे, उन्हें पीर कहा जाने लगा। अभी जो पीर होते थे तो दिस टर्म इंक्लूडेड सेंट्स और Sufis and other religious personalities. तो जरूरी नहीं कि सिर्फ इस्लाम तक ही जुड़ा हो, ठीक है, सेंट्स होते थे, सूफीज होते थे, उन्हें पीर कहा जाने लगा, ठीक है। और पीर का काम क्या होता था, तो वह टीचर की तरह, एजुकेटर, एजुडिकेटर की तरह काम करता था, ठीक है। ऐसा माना जाता है उनके पास सुपरनैचुरल पावर होती है, ठीक है। Daring colonisers and defied soldiers, तो ये जो Pirs होते थे तो क्या करते थे कि जो कब्जा कर रहा है किसी के ऊपर, ठीक है, जो कॉलोनाइजर्स आ रहे थे जैसे ब्रिटिश वगैरह भी आएंगे बाद में, तो उन्हें वो अपोज करते थे, ठीक है, daring colonisers and deified soldiers. Deified soldiers मतलब क्या है कि सोल्जर्स को प्रेस करते थे कि सोल्जर्स जो है वो अच्छा काम कर रहे हैं इस तरह से। तो ये सारी चीजें चल रही थी और ये कल्ट ऑफ पीर जो है तो वो आपको बंगाल के रीजनल कल्चर में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो एक लोकल लीडर को रिकॉग्नाइज करते थे, तो एक कल्ट ऑफ पीर जो है वो निकल के आया कहां से, बंगाल से। यहां तक चीजें क्लियर है, ठीक है। तो ये हमने एक बैकग्राउंड समझा कि Pirs वाला कंसेप्ट निकल के आया यहाँ पे, क्यों? क्योंकि लोगों ने जब माइग्रेट किया तो वो अश्योरेंस चाहते थे और वहां पे उनके कम्युनिटी लीडर्स जो आते थे उन्हें पीर की तरह कंसीडर किया गया। अब वही चीज अगर बा, बात की जाए, ठीक है, तो यहाँ पे क्या कहा गया है, Bengal also witnessed a temple building spree, ठीक है, spree from the late fifteen century which culminated in nineteen century. ये समझाता हूं मैं आपको क्या है यहाँ पे temple building spree. Temple building spree मतलब क्या होता है, जैसे हम स्प्री को ऐसे समझ लो, हाँ, एक लहर, लहर दौड़ उठी, लहर इन द सेंस वेव वाली लहर नहीं, लहर इन द सेंस कि एक छोटे टाइम पीरियड के लिए कुछ भी चीज हो रही होती है ना, उसे स्प्री कहा जाता है, ठीक है। सडन कह सकते हैं कि मूवमेंट्स जो हो रहे हैं एक तरह से, ठीक है, वो। तो अब बंगाल में क्या होता है, Bengal also witnessed a temple building spree. Temple building spree मतलब क्या कि एक टाइम पीरियड पे बंगाल में Temples कंस्ट्रक्शन बढ़ गया तेजी से। क्यों बढ़ गया टेम्पल कंस्ट्रक्शन तेजी से? री मतलब रेत गिट्टी माल ये सब सस्ता हो गया था क्या? नहीं, उसके पीछे कारण है। देखो टेम्पल क्यों बढ़े तो वो मैं समझाता हूँ। ठीक, फिफ्टीन सेंचुरी से बढ़ना चालू होते हैं Temples वगैरह, नाइनटीन सेंचुरी तक अगर आप जैसे देखोगे तो बहुत ज्यादा Temples वगैरह कंस्ट्रक्ट हो गए बंगाल में। कारण क्या उसके पीछे? कारण यह है तो टेम्पल एंड रिलीजियस स्ट्रक्चर्स जो थे, टेम्पल रिलीजियस स्ट्रक्चर्स की तरह कंसीडर किया जाता था। अब टेम्पल जो बनेंगे, दूसरे रिलीजियस स्ट्रक्चर्स जब बनेंगे तो कौन बनवाएगा, अब ये सोचो दो मिनट के लिए, ठीक है, क्यों बनवाएगा, और उससे पहले सवाल ये जानना जरूरी, कौन बनाएगा, चलो वो तो ठीक है अभी देखेंगे हम, लेकिन क्यों बनवाएंगे ये भी सोचो जरा। तो अब जरा यहां पे आप रिलेट करना, आपने अभी तक जितना पढ़ा है, ठीक है, वही चीज मैंने यहां पे लिखी है, रिलेट विथ प्रीवियस Chapter. आपने Chapter 2 में, ठीक है, Chapter 3 में, Chapter 4 में यही सारी चीजें पढ़ी आपने, पता है कि रूलर्स जो होते थे वो अपनी पावर को शो करने के लिए टेम्पल बनाते थे, दूसरे रिलीजियस स्ट्रक्चर्स बनाते थे, ठीक है, या फिर कोई पावरफुल बन रहा है तो वो अपनी पावर को लेजिटिमेट करवाने के लिए कि मुझे भगवान का आशीर्वाद है, मैं भगवान का मंदिर बनवा रहा हूं, वो Temples बनवाते थे। वही चीज यहां पे भी होने लगी, क्या कि बंगाल में आप जैसे देखोगे धीरे धीरे जब क्या होते चले गए, लोग सेटल होते चले गए, ठीक है, ईस्टर्न बंगाल में, वेस्टर्न बंगाल में, सभी जगह, तब क्या होता था तो often temples and religious structures were built by individuals और groups who were becoming powerful. तो जो इंडिविजुअल्स और ग्रुप्स जो थे, जो पावरफुल होते जा रहे थे या फिर जो पावर चाह रहे थे, उन लोगों ने Temples वगैरह बनाना चालू कर दिया। और क्यों कर रहे थे तो दिखती बात है, to demonstrate their power and proclaim their piety, ठीक है। तो To demonstrate their power and proclaim their piety. Piety मतलब क्या होता है, ये मैंने पहले भी आपको इसी क्लास में बताया है। क्या पेटी मतलब ये कि वो अपनी रिलीजियसिटी को बताना चाहते थे, वो कितने धार्मिक है, वो बहुत इंसान ये धार्मिक है, इसने मंदिर बनवाया। जैसे होता ना कि आज मान लो क्या है कि आपके सड़क के वहां पे किनारे पे कोई किसी ने हनुमान जी की मूर्ति रखवाई है, तो आप क्या बोलते हैं ये अंकल बहुत धार्मिक है, ठीक है, हर मंगलवार पूजा करते हैं। तो उस तरह से क्या होता है कि यहाँ पे जो अधिकतर पावरफुल रूलर्स थे, जो पावरफुल हो चुके थे या फिर बन रहे हैं, इन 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 प्रोसेस है, वो लोग क्या करने लगे अपनी पावर को डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए और to proclaim their piety, they started constructing temples and religious structures. आया ना समझ में? अब हेडिंग से रिलेट करो क्या कि अब बंगाल के कल्चर में धीरे धीरे क्या होने लगा, Temples वगैरह कंस्ट्रक्ट करवाए जाने लगे, ठीक है। तो Bengal also witness temple building spree for a specific time period, ध्यान रहेगा ये। अब देखो, हाँ एक चीज और, तो मैंने आपसे कहा relate with the previous chapter, तो अगर आपको ध्यान हो तो Chapter 2 में जैसे हमने पढ़ा था, Chapter 3 में पढ़ा था मॉस्क बनाए जा रहे थे, 3 में मॉस्क क्यों बनाए जाते थे, क्योंकि रिलीजियस सिग्निफिकेंस आप देखोगे तो अब क्या होगा, दिल्ली सल्तनत जो है वो इस्लाम को फॉलो कर रहे थे। फिर अगर आप जैसे Chapter 2 में देखोगे तो चोला एम्पायर, ये ये एक टेम्पल था गांगई कोंडा चोलापुरम, ठीक है। तो ये गांगई कोंडा चोलापुरम किसने बनवाया था, ध्यान आया कुछ? Chapter 2 में पढ़ा था, कमेंट सेक्शन में बताओगे, ये आपका होमवर्क हो गया है, ठीक है, गांगई कोंडा चोलापुरम। तो मैंने आपसे पहले भी कहा है ना, history remains same, just the facts, figures and time period changes, ठीक है। टाइम पीरियड बदल जाता है, फैक्ट बदल जाता है, करने वाले लोग बदल जाते हैं, जगह बदल जाती है, लेकिन जो ट्रेंड रहता है, तब भी मंदिर इसलिए बनवाए जाते थे क्योंकि लोग अपनी पावर दिखाना चाहते हैं। यहां बंगाल में सिक्सटीन सेंचुरी के बाद में भी जो मंदिर बनवाए जा रहे हैं तब भी इसीलिए बनवाए जा रहे हैं क्योंकि जो रूलर्स थे, जो ग्रुप्स थे, जो इंडिविजुअल्स थे, वो अपनी पावर को दिखाना चाह रहे हैं। सिंपल सी चीज है, ठीक है। मजेदार है History. जो बोलते हैं ना कि History बोरिंग है, History टफ लगता है, History रटना पड़ता है, सब गलत बोलते हैं, उन्होंने प्यार करके नहीं देखा History से कभी, ठीक है। अब देखो क्या है, many of the modest brick and terracotta temples in Bengal were built with the support of several low uh, uh, social groups, so-called low social groups such as Kolu, oil pressers, ठीक है, and Kansari bell metal workers. अब इस चीज को समझना, ठीक है, इसका अंडर करंट समझना बहुत मजेदार कंसेप्ट है यहाँ पे। क्या क्या आप देखोगे बंगाल का जो रीजनल कल्चर एमर्ज हो रहा था उसमें क्या होता है कि उसमें जो टेम्पल कंस्ट्रक्ट किए जा रहे थे, तो ये टेम्पल कंस्ट्रक्शन का ये जो आ, मिट्टी मतलब ईंट से और जो मिट्टी से टेम्पल बनाए जा रहे थे, हाँ एक पॉइंट जैसा अब यहाँ पे आ गया, आपने अभी क्या देखा, ये गांगई कोंडा चोलापुरम का टेम्पल देखा, तो ये कैसे बनाया गया, पत्थरों से, चट्टानों से बनाया गया। अब यहीं पे आप बंगाल का अगर कल्चर देखोगे, बंगाल में मंदिर कैसे बनाए जा रहे हैं, बंगाल में मंदिर कैसे बनाए जा रहे हैं, तो ब्रिक और टेराकोटा Temples, ठीक है, मिट्टी वगैरह से, ईंटों वगैरह से बनाए जा रहे हैं। यही चीज आपने थोड़ा देर मतलब थोड़े वीडियो पहले आपने जब जगन्नाथ कल्ट की बात करी तो आपने वहां क्या देखा कि टेम्पल के अंदर डेटी जो है, ठीक है, भगवान की मूर्ति लकड़ी से बनाई जा रही है, है ना, कल्चरल डाइवर्सिटी। और ये कल्चरल डाइवर्सिटी क्या हो जाएगी, अलग अलग जगह का रीजनल कल्चर बन जाएगी, सिंपल सी चीज। तो यहां पे क्या हो रहा है देखो, many of the modest brick and terracotta temples in Bengal were built with the support of several low social groups. तो मतलब क्या होता था, सोसाइटी में जिन्हें so called low social group माना जाता था, मतलब ब्राह्मण्स के नीचे माना जाता था, यहां पे क्या हो रहा है बंगाल में, वो लोग टेम्पल बनवा रहे हैं। अब देखो जरा अंडर करंट पकड़ना, ठीक है, क्या कि अब इन लोगों को क्या माना जा रहा है यहाँ पे कि ब्राह्मण से आप नीचे हो, मतलब आप टेंपल वेम्पल नहीं बना सकते हो, आप टेंपल में जा नहीं सकते हो, सारी चीजें। लेकिन हम बंगाल में क्या देख रहे हैं कि लो सोशल ग्रुप जो है सो कॉल्ड, जैसे लो और हाई कुछ नहीं होता है, लेकिन अब एक्सप्लेनेशन के लिए क्या है कि जो so called low social group थे, जैसे यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, कोलू ऑयल प्रेशर जो तेल निकालने का काम करते हैं, ठीक है, कंसारी बेल मेटल वर्कर जो मतलब आ, कह सकते हैं कि मेटल का काम करते हैं, तो वो लोग जो है वो लोग मंदिर बनवा रहे हैं, ठीक है। अब इस चीज को रिलेट करना कि इनके पास पैसा कहां से आ गया सर, ठीक है, कि मंदिर बनवा लेंगे। तो क्या होता है कि जब यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज आना स्टार्ट करती है, यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज मतलब क्या है कि जैसे आप देखोगे यूरोप से बहुत सारे ट्रेडर्स आए थे। अब जैसे ब्रिटिश भी कहां से आए, यूरोप से आए। अब वो यूरोप से आए क्यों थे पता है? ट्रेड करने के लिए, धंधा करने के लिए कि यहां से चार सामान ले जाएंगे, वहां चार रुपए ज्यादा में बेच देंगे, चार रुपए कमा लेंगे, बोलेंगे दिस इज बिजनेस, ठीक। लेकिन उन्होंने देखा कि यहाँ के लोग तो आपस में लड़ रहे हैं, तो इनको आपस में लड़ने तो हम रूल कर लेते हैं। ये ये हुआ है पूरा। और क्या, तो जब यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज आई, समझना इस चीज को, तो यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज के आने से क्या हुआ, they created new economic opportunities. How, सवाल यही आता कि कैसे इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज। अब इस चीज को रिलेट करना, देखो यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनी आई तो वो यूरोप से आए, उन्हें क्या पता कि यहाँ लो कास्ट क्या होता है, हाई कास्ट क्या होता है, उन्हें लोगों की जरूरत पड़ी काम करने के लिए, ठीक है, उनका ट्रेड संभालने के लिए, उनको ट्रांसलेटर की तरह लैंग्वेज, मतलब लैंग्वेज कम्युनिकेट करने में मदद मिल जाए, या फिर मान लो जैसे आर्मी वगैरह में जरूरत पड़ गई कि ये यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनी जब अपनी आर्मी वगैरह बनाई होगी, तो उसमें क्या हुआ, उसमें बंगाल के जो ये so called low social groups थे, इन लोगों ने पार्टिसिपेट किया। अब आप किसी के लिए काम करोगे, ये पैसा कमा रहे थे तो पैसा देंगे भी, ठीक है, अब इन्होंने पैसा कमाया तो इन्होंने पैसा दिया भी। अब क्या होता है देखा आगे समझना, तो ये European trading company created new economic opportunities. How, तो many families belonging to these social groups availed these opportunities, ठीक है। तो अब जब इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज इन्होंने क्रिएट करी, बता दिया मैंने कैसे, तो वो इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करी तो फायदा किसने उठाया, तो many families belonging to this social groups. तो ये जो लो सोशल ग्रुप के फैमिलीज थी, इन लोगों ने इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाया, पैसा कमाया। अब पैसा कमाने से क्या हो गया, their social and economic position improved. तो पैसा कमाने के बाद उनकी जो सोसाइटी में पोजीशन थी ना, वो इंप्रूव हो गई है। क्या सीखा आपने यहां से कि बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया। तो अब क्या होता है कि उन्होंने पैसा कमाया ना, तो यहां के जो so called low social groups थे उनका अपलिफ्टमेंट हुआ, ठीक है। अभी देखो सुनो, आप बोलोगे सर बहुत ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिव हो रहा है, लेकिन ये Temples का जो कल्चर है बंगाल का, उसे समझने के लिए आपको पूरी कहानी समझना पड़ेगी। तो क्या होता है कि अब ये लोग पैसा कमा रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं, उनकी सोसाइटी में सोशल और इकोनॉमिक पोजीशन इंपैक्ट इंप्रूव हो रही है, तो उसका इंपैक्ट क्या पड़ने वाला है यहां के रीजनल कल्चर पे, यहां के टेंपल कंस्ट्रक्शन वाले कल्चर में पड़ेगा। कैसे? तो मैंने आपको बताया कि जब लो सोशल ग्रुप के लोग मंदिर बनवाने लगे, तो उन्होंने जब मंदिर बनवाए तो जैसे जैसे सोशली और इकोनॉमिकली पावरफुल होते चले गए, तो दे स्टार्टेड कंस्ट्रक्टिंग Temples. और उन्होंने जब Temples बनवाए ना, तो उसका इंपैक्ट क्या होने लगा कि अब जो लोकल डेटीज, जो ये so called low social group के लोग हुआ करते थे, इनके जो लोकल डेटीज होते थे, जो ट्राइब्स के देवी देवता होते थे, ठीक है, उन्हें क्या किया जाने लगा, once worshipped in thatched huts. तो जो कभी झोपड़ियों में जिनकी पूजा की जाती थी, वो भगवानों को अब क्या किया जाने लगा?
मंदिरों में रखने, रखा जाने लगा। Their images begin to housed in temples. क्यों? क्योंकि उनके पास पैसा आने लगा था और उस पैसे से उन्होंने क्या करने लगे कि अपने देवी देवताओं को, अपने कल्चर को, अपने रिलीजन को क्या किया, प्रमोट किया। तो वहां के ट्राइब्स या फिर वहां के लो सोशल ग्रुप के लोगों ने उस चीज को पुश किया। ठीक, अब देखो यहाँ पे दो तीन सवाल निकल के आएंगे। पहली बात तो क्या है कि ये लोग मंदिर क्यों बनाते थे, तो दिखती बात है कि अब उनके पास पैसा तो आ गया, लेकिन सोसाइटी में पावर उनको अपनी स्टैब्लिश करना है। तो पावर स्टैब्लिश करने के लिए क्या करेंगे वो, पावर स्टैब्लिश करने के लिए वो एक तरह से अगर आप देखोगे समझोगे तो वो मंदिर बनवाएंगे। ठीक है, फिर अगली चीज क्या होगी, फिर अगली चीज अगर आप जैसे देखोगे तो इन्हें क्या होने लगा, यहाँ पे जैसे लिखा है they gained the recognition of Brahmans. अब वो लो सोशल ग्रुप के होंगे, लेकिन जब पैसा आया तो ब्राह्मण्स ने भी उन्हें रिकॉग्नाइज किया। तो उनके जो लोकल डेटीज होते थे, ठीक है, जो बंगाल में आप देखोगे ट्राइब्स के या फिर लो सोशल ग्रुप के लोगों की जो लोकल डेटीज होते जो झोपड़ियां में हुआ करती थी टैच्ड हट्स में, तो वो अब कहां मंदिर में जाने लगे, क्योंकि उन्होंने मंदिर बनवाए उनके लिए। ठीक है, अब देखो ये टैच्ड हट मतलब झोपड़ियों से निकल के मंदिर में गए ना भगवान, तो वहां पे उन्होंने मंदिर भी जो कंस्ट्रक्शन करवाया होगा टेंपल का, वो कंस्ट्रक्शन स्टाइल लेकिन टैच्ड हट्स की तरह ही रहा होगा। कैसे, अभी समझाता हूं। देखो तो the temples begin to occupy double roofed, ठीक है, डोचला, फोर रूफ्ड चोचला, ठीक है, स्ट्रक्चर ऑफ टैच्ड हट्स। अब देखो क्या है, क्योंकि आप देखोगे ट्रेडिशनली तो ट्राइबल कम्युनिटीज या फिर सो कॉल्ड जो लो सोशल ग्रुप है, उनके जो लोकल डेटीज थे वो पहले टैच्ड हट्स झोपड़ियों में हुआ करते थे, तो झोपड़ियों से बाहर निकल के मंदिर में जाएंगे, लेकिन मंदिर का कंस्ट्रक्शन भी कैसा होगा, झोपड़ी की ही तरह होगा। ये देखो यहां पे अगर आप जैसे देखोगे तो ये क्या है, ऐसी हट्स हुआ करती थी, टैच्ड हट्स, ये टैच्ड हट्स है, ये भी टैच्ड हट्स है, ठीक है, ये घास फूस से बनी है। लेकिन बाद में जब टेम्पल बनाए गए तो वो टेम्पल जो यहाँ पे एक चीज और क्या डिस्टिंक्टिव हो गई कि पत्थरों से नहीं बन रहे हैं, काई से बन रहे हैं, टेराकोटा से, मिट्टी से बन रहा है। अगर मंदिर, तो मंदिर की जो मिट्टी से जो छत बनाई जाती थी तो ऐसी डोम शेप में बनाई जाती थी। अब डोम शेप से आपको एक चीज बताता हूं, ऐसे रिलेट करो बहुत मजा आएगा। Chapter 5 जब हम पढ़ रहे थे, ठीक है, Chapter 5 जब कंस्ट्रक्शन वाला पढ़ रहे थे, आर्किटेक्चर वाला पढ़ रहे थे, तब मैंने बताया था कि मुगल एम्पायर के टाइम पीरियड में जब मुगल एम्पायर में क्या हुआ, बंगाल तक मुगल एम्पायर एक्सपैंड हो गया, ठीक है, मुगल एम्पायर जो था वो पूरा बंगाल को कवर कर लिया। तो उन्होंने यहां की जो लोकल कंस्ट्रक्शन का स्टाइल है उसे अपने स्टाइल में कॉपी कर लिया था, ठीक है, उसे अपने स्टाइल में कॉपी कर लिया था ना। तो ये बताता है कि कैसे कल्चर एक दूसरे से मिलता जुलता है, एक्सचेंज होता है, सारी चीजें होती है, ठीक है। तो ये वैसे देखा जाए तो ये रीजनल कल्चर है, कहां का, ये रीजनल कल्चर है बंगाल का, लेकिन इसे मुगल एम्पायर में भी इंक्लूड किया गया। फाइन, तो this all lead to the evolution of typical Bengali style in temple architecture. तो टेम्पल आर्किटेक्चर में एक टिपिकल बंगाली स्टाइल यहां से इवॉल्व होता है। ये आ गया समझ में, ठीक है। अब देखो डबल रूफ डोचला क्या होता है तो वो बता देता हूं। डबल रूफ डोचाला में जैसे आप देखोगे तो हाँ ये ऐसे हट होती है, तो इसमें दो रूफ होती है, ठीक है। ये आप जैसे देखोगे तो एक रूफ ही हो गई, एक इधर हो गई है। तो अगर ये टेम्पल बना है तो इस तरह से टेम्पल बना रहेगा, उसमें दो रूफ रहेगी। ये डबल रूफ डोचला हो गई है, ठीक। और अगली चीज क्या है, अगर आप फोर रूफ्ड डोचला देखोगे तो यहाँ पे फोर रूफ्ड है, ये एक रूफ ये हो गई, दो रूफ ये हो गई, ठीक है, एक दो और ऐसे ही पीछे दो और होने वाली है, फोर रूफ्ड। इसमें कंफ्यूजन होता है, ठीक है, अधिकतर टीचर दौड़ा देते हैं इस चीज को, लेकिन समझो इसे जैसे। तो ये जो फोर रूफ्ड स्ट्रक्चर होता है ना, ये बंगाल का जो कह सकते हैं बांग्ला स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर है, उसमें आप पढ़ोगे, ठीक है। आर्ट एंड कल्चर वाले, सुनो मेरी बात, आर्ट एंड कल्चर वाले जो है तो ये भी एक क्या हो गया, रीजनल कल्चर हो गया, तो ये सारी चीजें भी पता होना चाहिए। एनसीईआरटी में दिया इंपॉर्टेंट हो जाता है, पीटी में, मेंस में अगर आपको आता है तो समझो यहाँ पे क्या है। तो फोर रूफ्ड स्ट्रक्चर कैसा होता है, तो four triangular roofs placed on four walls moved up to converge on a curved line or a point. ये पढ़ के समझ नहीं आया, ठीक है। और ये ट्रायंगुलर रूफ कहां से आ गई सर, तो ये देखो सिंपल सी चीज क्या है कि फोर रूफ स्ट्रक्चर में बता रहे हैं कि ये ट्रायंगुलर रूफ है, एक रूफ दिखी ट्रायंगुलर, ठीक है, ये दू, दूसरी रूफ दिखी ट्रायंगुलर। तो इस तरह से क्या होता है कि अगर आप देखोगे तो ये चार दीवारें हैं, मान लो एक दीवार ये है, ठीक है, दो दीवार ये, तीन दीवार ये, चार दीवार ये। तो चार दीवारों के ऊपर क्या होता है कि आप एक तो ये रूफ हो गई, ये यहां से यहां तक ट्रायंगुलर हो गई, एक कोना, दो कोना, तीन कोना। अब दूसरी क्या हो गई, तो एक कोना, दो कोना और ये तीसरा कोना, दूसरी रूफ ही हो गई, ठीक है। फिर तीसरी रूफ यहां से यहां ले लो, तो एक कोना, दो कोना और ये तीसरा कोना, ठीक है। ड्राइंग समझ लेना उतने। और चौथी रूफ ही हो गई, रूफ ही हो गई, तो ये चौथी रूफ ही हो गई। तो जैसे आप चार रूफ देख रहे हो, ये चारों रूफ मिलेगी, ठीक है। आगे क्या लिखा देखो, तो ये फोर रूफ जो है, तो four triangular roofs placed on four walls, चार वॉल्स के ऊपर है, तो चार वॉल्स भी आपको ये दिखा दी मैंने, एक वॉल ही हो गई, दूसरी वॉल ही हो गई, ऐसी दो और पीछे होगी, चार वॉल हो गई। फिर क्या है, फिर आगे दिखाया गया था temples were usually built on a square platform. तो अगर आप देखोगे यहां पे समझोगे तो ये स्क्वायर प्लेटफॉर्म जो होते हैं नीचे, ठीक है, ये अगर जैसे नीचे देखोगे तो ये स्क्वायर प्लेटफॉर्म है पूरा, ठीक है। तो टेम्पल्स स्क्वायर प्लेटफॉर्म पे, जैसे यहां देखोगे तो ये आपको समझ में आएगा कि स्क्वायर प्लेटफॉर्म पे टेम्पल्स बनाए जाते हैं, ठीक। ये फोर रूफ्ड स्ट्रक्चर क्या है वो समझा रहा हूं मैं, इंपॉर्टेंट है कॉम्पिटिटिव्स के पर्सपेक्टिव से। फिर क्या होता है, the interior was relatively plain but the outer wall of many temples were decorated with paintings, ornamental tiles और टेराकोटा टैबलेट्स, ठीक है। तो अंदर का जो इंटीरियर रहता था तो वो यूजुअली प्लेन रहता था, लेकिन एक्सटीरियर जो होता था, ठीक है, मतलब आउटसाइड वॉल्स जो होती थी तो उन्हें बहुत ज्यादा डेकोरेट किया जाता था, ठीक है, बहुत ज्यादा डेकोरेटेड, बहुत ज्यादा हाईलाइटेड, मतलब टेराकोटा जैसे यहाँ पे लिखा टैबलेट्स वगैरह होता है, तो मिट्टी से उसे सजाया जाता था, सारी चीजें की जाती थी। आप देखोगे भी तो यहाँ पे आपको स्टोन नहीं मिलेगा ज्यादा, ईंटें मिलेगी और मिट्टी का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये एक और डिस्टिंक्टिव पार्ट हो जाता है यहाँ के आर्किटेक्चरल स्टाइल का, ठीक है। अब इसका एक एग्जाम्पल कहाँ है, तो एग्जाम्पल आप जैसे देखोगे Vishnupur in Bankura district of West Bengal. तो ये विष्णुपुर है बंकुरा डिस्ट्रिक्ट में, घूमने जाओ ना कभी तो फोटो खींच के आना, मुझे बताना, सेंड करना, क्लियर है। तो यहाँ पे आप जब जाओगे तो बस ऐसे हरियाली मत देख के आ जाना, वहां पे वहां पे क्या देखना है आपको, टेम्पल आर्किटेक्चर देखना है कि वहां का रीजनल कल्चर जो है, वहां का रीजनल आर्किटेक्चर क्या है, और यही सब्जेक्ट है बस, ठीक है। So this was all about pirs and temples. ये टॉपिक हमारा यहाँ पे कंप्लीट होता है। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section, ठीक है।
अब देखो ये वाला टॉपिक भी कंप्लीट हो गया। बंगाल का जो कल्चर पढ़ रहे हैं हम, तो बंगाल के कल्चर में हमने क्या क्या पढ़ लिया समझ लिया। बंगाल का कल्चर जो आप देख रहे हो तो लैंग्वेज के फॉर्म में, ठीक है, Pirs वाले पॉइंट पे आपने देखा कि कैसे लोग आ, कह सकते हैं कि रिलीजियस अथॉरिटीज को कह लो आप, ठीक है, या फिर इन्फ्लुएंशियल पर्सन्स को Pirs की तरह रिकॉग्नाइज करने लगे। फिर अगली चीज आपने क्या देखी, आर्किटेक्चर स्टाइल के पर्सपेक्टिव से Temples वगैरह कैसे कंस्ट्रक्ट किए जाते थे वो देखे। अब फूड भी कल्चर का एक पार्ट होता है इंपॉर्टेंट, और बंगाल का जो फूड कल्चर है वो बहुत इंटरेस्टिंग आपको एक इंसाइट देने वाला है, जिसे हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, जो आपका नेक्स्ट टॉपिक है। Magnet Brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में Available है, जिसे आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। और सबसे मजेदार बात क्या है पता है, ये सारे वीडियो लेक्चर्स यूट्यूब चैनल पर और वेबसाइट पर फ्री ऑफ कॉस्ट Available है। जी हाँ, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.